के गाइज वेलकम तो स्मार्ट प्रिपरेशन माई सेल पनूसिंग और इसमें मैं डिस्कस करने जा रही हूं एससे की जो फॉर्म भरे जा रहे हैं ठीक है तो इसमें गाइज क्या लोग की गलती हो जा रही है तो इसके से रिलेटड मुझे बहुत सारे मैसेज मिले कि क्या कैस जा राव है कि बहुत सारे मतला करें है क्लिक् cutest करने करहें कि और यह एक बार रर्जिस्टैशन होने के बाद यह आपको जब जितने भी स्सटी की दोले आटींगें की सब इसे इसना डाती होग़िव्स कउगई उ πॉलने की तो इसमें गलत्ती होगी तो बहुत ज्यादा क् कि आपको कोई problem हो रही है तो वो आपसी sort out हो जाए क्योंकि अगर आप एक बार रेजिस्टेशन कर चुके दोबारा ही लेगा नहीं उसमें लिखता है कि 14 दिन के बाद वो अगर आप form fill up नहीं करते हैं तो वो registration को cancel या delete कर दिया जाएगा अससी के दोबारा ठीक है जब भी अपने registration किया होगा तो वहां लिखा रहा था है और कई बार होते हैं कि कई एक state preference जो नीचे आता ना state preference ठीक है state preference या फिर आप किस state से हैं अगर उसमें आपने गलती से कुछ कलत कर दिया तो फिर वो तो आपका change होने वाला नहीं है इसके लिए मैं आपके लिए नहीं कैसे आप दोबारा registration करें तो जब आप registration करते हैं तो आप यहां पर देख रहे हैं क्या देखने को मिल रहा है आपको यहां पर देखने को मिल रहा है पहले आपको registration ID ढलना होता है तो registration ID में पहले मान लिचे आपने आधार काट डाला होगा ठीक है तो next time में अगर आपको गलती हो गई उसमें आप दोबारा करना चाहते हैं तो आपको other कोई और ID डालना होगा चाहे वो pen card हो water ID हो आप यहाँ पर select करिए ठीक है यहाँ select करिए किस ID को आप यहाँ पर prefer करना चाहते हैं उसके बाद इसमें fill up करिए ओके तो सबसे पहले important क्या हुआ कि आप registration ID को आप यहाँ पर fill up करिए दूसरा registration ID हाँ देन आता है 10th का roll number ठीक है 10th का roll number यह important है अगर गाइज किसी के भी 10th के roll number में starting में 0 से start रहा 0 3 2 5 मालने जी मैं ऐसी ले रही हूं तो 0 से डाला होगा आपने तो जब पहले वाले registration number में आपने 0 से starting किया था तो यहाँ पर आप 0 हटाईए बाकी नमबर को लिख दीजिए अगर जिनके roll number में 0 नहीं है वो क्या करें वो आगे 0 लगाए ठीक है 2 3 4 5 मालने जी है कुछ तो इसके आगे 0 लगा दे ठीक है तो आपका सही हो जाएगा इधर ना लगाए गाइस ठ स्टार्टिंग में लगा दे 0 जिनका 0 नहीं है स्टार्टिंग में लगा दे जिनका है वो हटा दे ठीक है तो यह आपका roll number में चेंज हो गया उसके बाद आता है क्या रजिस्ट जो आपने email id डाला है और phone number ठीक है यहाँ तो आपका roll number हो गए यह वाला फिर आजाएंगे आप email id और phone number ठीक है यहाँ पर आपको email id डूसरा email id डालना जो पहले आपने नहीं डाला था वह लाई email id डालना है दूसरा और फिर phone number डालना है देखिए यह वाला जो option देख रहे हैं यह एक बार आपने गलत कर दिये दोबारा यह edit वाले option में नहीं आता है ओके गाइस त क्या क्या आपको चेंज करने हैं पहले तो id चेंज करना है role number में starting में 0 हटाना है या 0 लगाना है ठीक है फिर email id की बात करें email id डूसरा email id लगाना है और फिर last होता है mobile number ठीक है mobile number भी आपको दूसरा करना है तब आपका 100% आपका registration हो जाएगा ठीक है उसके बाद जब यह हो ठीक है guys तो जरूर से इसको follow करें और अगर इससे आपको help मिला अगर आपको इससे benefit हुआ तो like, share, comment जरूर कर दें ओके guys तो और modic, जिने modify करना है वो क्या कर ले यहां से जाके modify कर ले इस पर click करें अगर photo edit करना है तो यहां से कर ले फिर अपना form को fill up करें मानले जी इसको 10 plus 2 fill up करना है तो यहां से apply करे, fill up करे, print करे देन उसके बाद अगर आपको payment करना है अगर mail है तो आपको payment करना पड़ेगा तो इ एक से रिक्रमेंट जुरूर करेंगे गया, okay guys, thank you, bye bye and take care.